असलाम उलेकुम डियर्स स्रोटोनेर्स तो आज हमने केनी जारो रेक्शन पढ़ना है तो लास लेक्चर के अंदर हमने देखा था ऐल्डॉल गंडेंसेशन तो एल्डॉल कंडेंसेशन के अंदर क्या होता था कि हमारे पास ऐसे एल्डी हाइड या किटोन्स होते थे जिनके अंदर alpha hydrogen मौजूद होता था तो किसी एक एलफा hydrogen मूब वह जाता था जो CH2 negative बनता था वो अटेक करता था दूसरे ऐलडी हाइट के कार्बोनील कार्बन के उपर जैसा के यहां कार्बोनील कार्बन के उपर अब देखें A.A.L.D.H.I.D.S. देखने है जिनके अंदर Alpha Hydrogen नहीं होता A.A.L.D.H.I.D.S. that have no Alpha Hydrogen atoms A.A.L.D.H.I.D.S. जिनके अंदर कोई Alpha Hydrogen atom नहीं होता Undergoes Canny Zero Reaction तो वो Canny Zero Reaction देते हैं तो अगेन मैं देखना चाहता हूँ कि हमारे पास ऐसे LDH है जिन के अंदर α-Hydrogen नहीं होता तो वो कैसे react करते है तो एक बात कि आपके पास जो भी किटोन होगा किटोन के अंदर α-Hydrogen मुझूद होता है mostly क्यूंकि functional group के साथ वाली कार्बन क्या होती है अलफा कार्बन और उसके पुर मुझूद जो हड्रोजन होते हैं उनका हम क्या कहते हैं अलफा हड्रोजन तो कैनी जारो एक्षिन के अंदर सबसे पहनी बात आपने क्या जदकनी है कि इसके अंदर सिरफ और सिरफ आपके पास LDH होंगे किटोन्स नहीं होते तो ऐसे LDH जिनके अंदर अलफा हड्रोजन एटम नहीं होता वो ही कैनी जारो एक्षिन देते तो होता क्या है एक दो ऐसे LDH होते हैं जिनके अंदर अलफा हड्रोजन नहीं होता दोनों के दोनों आपस मेरेक्ट करते हैं NaOH की मुझूदगी में, Sodium Hydroxide की मुझूदगी में और एक Oxidize हो जाता है और एक Reduce हो जाता है तो इसको हम कहते हैं Self Oxidation Reduction Reaction के दो LDH हैं, दोनों के दोनों के अंदर Alpha Hydrogen मुझूद नहीं है एक Oxidize हो जाता है और दूसरा Reduce हो जाता है अगेर बता रहा हूँ, एक Oxidize हो जाता है और दूसरा Reduce हो जाता है तो अगर आप यहां पर देखिए कि आपके पास इस केस के अंदर दो LDH हैं, Sodium Hydroxide डाला हमने ही Caldehyde Reduce होकर, मतलब इसके अंदर Hydrogen Add हो गए है पहले ही क्या था, Just CHOH अब क्या हो गए है, दो Hydrogen Add हो गए है, यहां पर भी तो यह क्या बन गए है, CH3OH तो दो Hydrogen Add हो है, तो इसकी क्या ही है, Reduction तो जो Reduce हुआ है, वो अलकोहल में करवाट हो जाएगा और जो Oxidize हुआ है, मतलब जो पहले था Just CHOH मतलब इसके अंदर से आपने क्या करना है, इस Hydrogen की जगा एक और Oxygen Add कर देंगे, तो यह बन जाएगा मतलब जिसके अंदर Oxygen Add होगा और Hydrogen Immune होगा वो साल्ट बन जाएगा और जो Reduce होगा वो आपके पास क्या बन जाएगा इनको कहते हैं, केनी जारो रियक्शन्स अगेर बताना चाहता हूँ कि यह आपके पास दो एल्डी हाइड थे जिनकी अंदर जब आप सोडियम हाड़ एकसाइड एड़ करेंगे तो एक रिड्यूस होकर जिसमें Hydrogen Add होंगे वोलकॉल बन जाएगा और दूसरा ऑकसीडाइज होकर आपको क्या बनाके देदेगा साल्ट बना देगा जिसमें Hydrogen Add होंगे तो याद आपनी क्या रखना है, कि दो ऐसे ल्डी हाइड जाइड इनके अंदर Alpha Addrogen नहीं है तो अगर आप इसको भी देखें, openly तो ये आपके पास ये चीज़ है जिसके अंदर Alpha Addrogen नहीं है Alpha Addrogen क्या होता है, Function Group के साथ वाली Carbon पे मुझूद हर्डोजन तो ये आपके पास सारा Function Group है यहाँ पर अगर कोई Carbon होती, उस पे मुझूद हर्डोजन Alpha होता, लेकि यहाँ पर Carbon ही नहीं है, सिरफ हर्डोजन है तो ये Alpha Addrogen नहीं कहलाएगा तो दो ऐसे अल्डी हाइड जहां पर Alpha Hydrogen नहीं होता, वो आपस में रियक्ट करते हैं, Sodium Hydroxide की मुझूदगी में, Oxidation Reduction रियक्शन होता है, एक की Oxidation होती है, दूसरे की Reduction जिसकी Reduction होती है, जिसमें Hydrogen एड होते हैं, वो अल्कॉल में, और जिसमें Oxygen एड होता है, वो क्य Disproportionation मतलब कि Self Oxidation Reduction Reaction, खुद बहुद ही Oxidize भी होंगे या Reduce भी, टू मलेक्वल्स आफ दो मलेक्वल्स होंगे, एक मलेक्वल ऐसा होगा, जो अल्कॉल में करवाट हो जाएगा, जो के Reduce प्रोड़क्ट होगा, और दूसरे किसमें करवाट हो जाएगा, एक मलेक्वल्स is carried out with 50% aqua solution of sodium hydroxide at room temperature, जो ये reaction है, ये 50% sodium hydroxide मतलब कि NUH की मजुदगी में होगा, जो के room temperature है, तो इसकी दो एक्जेंपल्स है, एक ये फार्म अल्डिहेट की हो गई और ये बेंजल्डिहेट, अब देखें, ये अल्डिहेट ग्रूप है, ये जिस कार्बन पे लगए है, य ये अल्फा कार्बन तो है, लेकिन अल्फा हड्रोजन मुझूद नहीं है, तो ऐसे अल्डिहेट जिन पे अल्फा हड्रोजन नहीं होती, वो ही oxidize और reduce होकर क्या बनाते है, अल्कॉल और साल्ड बनाते है, तो ये NUH डालेंगे, तो आपके पास अल्डिहेट है, एक अल्क से देखें, ये CHO था, इसमें दो अड्रोजन एड हो, तो ये क्या बन जाएगा, तो आपके पास ये क्या बन जाएगा, अल्कॉल, बेंजाईल अल्कॉल, इसके बाद आपके पास है sodium benzoate, तो ये आपके पास sodium है, salt, और ये benzine है, तो sodium benzoate बन जाएगा, तो इसके अंदर basically क्या होए, अगर आप देखें, इसके अंदर तो हुई है reduction, इसकी reduction होई है, इसमें hydrogen एड होए, और इसके अंदर oxygen एड होए है, हड्रोजन की जगा, आपके पास क्या आगें दो oxygen आगे है, तो आपके पास एक oxygen पहले से मुझूद था, एक और आ गिया है, तो इस hydrogen को remove करके अगर आप इसकी जगह भी oxygen एड़ कर दें तो ये आपके पस क्या बने जगा सोडियम बेंजोएट तो ये आपके पास salt क्योंकि ये नवेज था तो ये sodium आपके पास यहाँ पर टैच हो जाएगा तो आगे हम इसका mechanism देखते हैं जस्ट आपने इसकी reaction में यही देखना है कि दो ऐसे ल्डियाइट्स होंगे जिन के अंदर एलफा रडो जग नहीं होगा तो वो आपको क्या देंगे एक alcohol और दूसरा salt देंगे इसके बाद है इसका mechanism कि यह कौन-कौन से steps के फालो करते हुए यह आपको product देता है तो अगर आप इसका यह mechanism देखें यहाँ पर अगर आप टीपली देखें तो यह आपके पास O-H है है means कि अपने एसी ऊपनिन लाउत महान से अपने हो एट डाला है तो वेटs बेस्केटलाइज है तो तो आ पर कारवन कर्ण तो जब आप और मैं कार्वन कर्ण तो आपके पास ही और आटैक कर दो देखिए आपके पास ही जड़िड है यह एटक कर कर रहा है कि This कर्बन पर टेक कर गया इसके साथ 2 हड्रोजन पहले से थे जो इसका डबल बांड उक्सीजन के साथ है वो शिफ्ट हो जाएगा और ये सिंगल बांड हो जाएगा तो ये देखें एनाइन बन गया तो ये कार्बन है इसके साथ 2 हड्रोजन मुझूद है आ हट तो ये अब के पस最近 है और शिफ्ट होगी तो ये उनाइन बन गया है एक चल में पहले कार्बन कीसादल बांड उक्सीजन था तो यह वला बांड इसके उपर शिफ्ट होगा तो ये आँसे क्या होगा है अब होगा क्या आपके पस दो ऐल्डियोट थे एक ये था और एक तो एक LD हैट पे तुम बेस का OH अटेक करके A9 बन जागा, दूसरे LD हैट पे यह जो A9 था, इसका हड्राइड आइन अटेक करेगा, क्या अटेक करेगा? हड्राइड आइन, तो A9 ट्रांसफर्जा हड्राइड आइन तो एक्राइड आइन तो हड्राइड आइन जो H नेगटिव है, यह अटेक करेगा कार्बोनील कार्बन पे, और फिर इसका अगें जो है डबल बन कार्बन अवला अक्सीजन के साथ यह सिंगल में करवाट हो हो गया, सिंगल बार्ड यह CH3O-, मतलब कि यह आपके पास CH3O-, तो यह CH2O था, यह यहाँ पर क्या बन जागा CH3O-, नेगटिव उक्सीजन के साथ, डबल की मिज़ए सिंगल बार्ड हो जागा, हर्रोजन इदर चला जागा, तो यह तीन हर्रोजन और O-, मतलब कि आपके इसके बाद यह जो डबल बार्ड था, यह स्टेबल होने के लिए, अक्सीजन के उपर वाला जो बार्ड था, यह शिफ्ट हो जागा इसके उपर क्योंके कार्बन हमेशा चार बार्ड बनाता है, तो यह आपके पास ऐसे बन जागा, C, डबल बार्ड, H, O, H, तो यह सिंग जागा, और यह जो अगले स्टेब में क्या होगा, कि आपकी जो जो इसमेट अक्साइड आइन है, इस असेड से क्या लेगा, H, तो यह जब लए तो यह चापके बन जागा आपके पास, यह जब C3O नेगटिव, यह जो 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 ऑनेट उक्साइड आइन है, तो फो कि सोडियम और सेख्ञाइब के पर शिफ्ट होगा तो यह सी डीड़ मान ओर नेगिटिवप बन जाएगा हम इसके इसमे तो जब आपस इसको एक आपके पास अलिकोहल बन गया जो हम ने बनाना था यहां पर और यह आपके पास किया है H-C1-1-O-N यह आइन है यह जब इसको sodium NaOH से मतलब गजारेंगे sodium hydroxide से अच्छा जब यह आपके पास methoxide आइन है यह H लेने के बाद तो alkohol बन गया और जो आपके पास यह फार्मे केसिड का आइन होगा अच्छा जब आप इसको अच्छा गजारेंगे यह O-negative इस Na-positive पे ट्रैक करकी यह ले लेगा तो यह आपके पास क्या बन गया है salt और OH आपके पास क्या हो जाए गलादा तो हमारे पास LD हाइट से बनने वाली दोड चीज़ें थी एक पास फार्मेल्डी हाइट है जब आप देस केटलाइज डियर्टिशन सेट करेंगे तो आपके पास E9 बन जाएगा और यह आपके पास फारमेल्डी है जब बना देगा साल्ट बना Hadi काहनीजार डाइक्षिंट में अगेर आपके पास नहीं होता तो आपbahn वो इसको वप दूप एकषिद्याइज हो जाता है रिड्रिक्शन का मतलब हैडोजन का एडोना जिसका वह रिड्रिक्शन का मतलबा को साल्ट बना देगा इसके अर्योदो का आयन होगा फर्मेकेसद मत दूब ने तो इसको बुक से पढ़ेंगे, इंशाला आप बुक लेफ़ाई हो चालगा